हेलो फ्रेंड्स वेलकम टूइजी नोट्स फॉर यू अनलाइन स्टेडी चैनल आपके अपने यूट्यूब चैनल में आप सब का बहुत बहुत स्वागत है पब्लिक एड्मिनिस्टेशन यानि लोग प्रशाशन के यहां पर हम इंपॉर्टेंट MCQS आपको बताने वाले हैं आने वाले एक्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं तो यहां पर स्टार्ट करते हैं कोशन से पहला कोशन है प्रशाशन विश्यवस्तू के अनुसार एक छेत्र से दूसरे छेत्र में बिन्न होगा यह कतन निम्न में से किसकी व् कोशन नंबर टू आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQS हैं यह कोशन नंबर टू विकल्प शब्द POS DCORB किसने प्रयोग किया था कोशन नंबर टू का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी गुलिक ने कोशन नंबर ठी निम्न में से किन्हों ने प्रशाशन के प्रवंद्ध की द्रस्टी कोड का समर्थन किया कोशन नंबर ट्री ऑप्शन नंबर डी यानि साइमन ने गुलिक ने और स्मिट वर्ग और थॉंपसन ने कोशन नंबर फोर आपके सामने प्रशाशन में वे दस्ती लिपक प्रवंद्ध की और तक्निकी गतिविद्या शामिल हैं जो एक लोग प्रशाशन के पॉलिटिकल साइंस में ये यूज होंगे कोशन नंबर फाइव कौन कहता है कि लोग प्रशाशन में केवल सरकार की कारेकारी शाखा के काम शाबिल होते हैं इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी लूथर गुलिक कोशन नंबर सेक्स लोग प्रशाशन के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है यहां कथन दिये गए हैं और इसका सही आंसर है इन में से आपको आंसर चूस करना है और सही आंसर यह सभी है यह सरकार के मामलों का प्रबंदन है गैर राजनीतिक नौकरशाही अंत्र है राजनीतिक परिवेश में काम करता है और स कथन है कोशन नमबर एक लोग प्रशाशन में सरकार की सभी गती विदिया शामिल है और यहां पर ऑप्शन है कि चाहे वे विधान शाका का हो कारी-कारी शाका का या सरकार की नाइक शाका का इस कथन से जलकता है क्या कोशन नमबर एक का ऑप्शन नमबर बी प्रशाशन का व Q9, option 1, 2, LD White, option 4, Democ Q10, निम्न में से किस प्रशाशनिक चिंतक ने प्रशाशन को वांचित लगते प्राप्ट करने के लिए मानव वा भौतिक संसादनों के संगटन और निर्देशन के रूप में परिभाशित किया था Q10, option B, फिफनर ने Q11, प्रशाशन के बारे में निम्न कत्रों में कौन सा सही है और इसका सही आंसर है, option D, 1, 2, and 4 यानि ये सभी नियोजिद मानव गतिविदियों में व्याप्ट है ये एक सहकारी प्रियास है और option 4, ये हमेशा वांचित लक्षों की प्राप्टी में लगा रहता है Q12, किसने ये गोशना की कि अगर हमारी सब्वेता अस्पल होती है तो मुख्य रूप से प्रशाशन के पतन की वज़ा से होगा Q12, option C, Don है Q13, गेरॉल्ड केडने के अंसार लोग प्रशाशन निम्न में से कौन सी महत्पून भूम का अपना ली है Q13, option D, ये सभी यानी राजनीती का संरक्षन, समाजिक आर्थिक परिवर्तन का संस्ताकरण, समाज की कमजोर वर्गों की रक्षा, option 4, बड़े इस्तर की वाडिजिक सेमाओं का प्रवंधन Q14, आपकी सामने Q14, ये सभी यानी लोग प्रशाशन सरकार का आधार भी है Q16, आधनी काल में लोग प्रशाशन के बढ़ते महत्वों के लिए कौन सी कारक उत्तर दाई है Q17, option D, ये सभी यानी कल्यान करी राजका उदे, वैज्ञानिक एवं तक्नीकी प्रगती, जनसंक्या में तेजबडोतरी और आर्थिक नियोजन Q18, सभी उपक्रमों को योजना, संगटन, निर्देशन, समन्वे और नियंतरण की जरुरत होती है और सही दंग से काम करने के लिए सभी को समान समान सिदान्तों का पालन करना है ये कतन किसका है, Q18 का Option C, देखें बहुत important questions है क्योंकि 6 October से एक्जाम होना है, बहुत important UGC Net, Public Administration साथ ही Political Science के most important questions है आपके सामने Q19, एक अनुशाशन के रूप में लोग प्रशाशन के उद्भव के परतम चरण में कौन सी प्रमुक विशेवस्तु थी और इसका सही आंसर है Option No.1, यानि राजनीतिय प्रशाशन में अलगाव लोग प्रशाशनिक मूल मुक्त विज्ञान बन सकता है और Option No.5, कुशलता और अर्थ विवस्ता लोग प्रशाशन के आदर शब्द है Question No.20, निम्न में से कौन से प्रशाशनिक चिन तक लोग और निजी प्रशाशनों में भेद नहीं करते हैं और इसका सही आंसर है Option No.D, हिंड्री पोय पोयल, Option No.2 अर्वेक और Option No.4 पॉलेट Question No.21, हमारे सामने जब कभी कोई प्रशाशनी विज्ञान नहीं है बल्कि एक ही है जो लोग और निजी दोनों ही मामलों पर समान रूप से लागू होता है यह कथन किसका है? Question No.21 का Option No.B, हिंड्री फ्यावल Question No.22, निम्न में से किन प्रशाशनिक चिंतकों ने लोग और निजी प्रशाशनों में भेद का समर्थन किया? Question No.22 और इसका सही आंसर क्या होगा? ध्यान से देखिए और इसका सही आंसर बताइए कि क्या होगा? यह आपका टास्क है आज का और इसका आंसर आपको बताना है कि इसका आंसर क्या होगा? Question No.22 का मिलते हैं नेक्स वीडियो में Thank you so much